सिर्सा जिले वर्सात और अन्य बीमारियों से खराब हुई नर्मा और कपास की फसल का जायजा लेने के लिए सिर्सा उपायुक्त रमेश चंद्र संबंधित विभाग के अधिकारियों के साथ गौबों में पहुँचे। सबसे पहले उपायुक्त गौब दर्बा कला पहुँचे और उसके बाद गौब नातुसरी कला, नहराना और माकोसरानी पहुँचे। जहां उन्होंने प्रभावित फसल का जायजा लिया और किसानों से बात की। इस अफसर पर किसानों ने मुआफजा देने की मांग उनके सामने रखी। आपको बता दे की जिले में नर्मा और कपास की फसल में सडन विल्ट की बीमारी का प्रकोब बढ़ा है। इसे देशी भाषा में शौट मारना भी कहते हैं, जिससे नर्मा के पोधों से पत्ते काले होकर जढ़ गए हैं और नर्मा के पोधे पर नामातर तिंदे ही लगे बीटी नर्मा की पोधे पोशक तत्वों के अभाव में खराब होने से खिसानों की मीन दुरा दी है। अचानक नर्मा की फसल को शार्ट मार गया जिससे फसल सूखने लगी है डॉक्टर गुलाव सिंग की रिपोर्ट